नमस्ते, मैं डॉक्टर विद्या अविनाश देवरे पिछले 17 सालों से पुणे और मुंबई में आयुर्वेद स्त्री रोग तज्ञ के तौर पर काम कर रही हूँ। आज का विषय हम देखेंगे low AMH। आजकल आज के दौरान, आज के इस दौर में जैसे कि हम सब जानते हैं कि हम सब लेडीज़ जो है वो अपने करियर को काफ़ी सारा महत्व देती है। हमारी एजुकेशन की वजह से, करियर की वजह से हम ये देखते हैं कि 30 साल ये शादी के लिए नॉर्मल एज हो चुकी है। 30 सालों के बाद शादी हो जाती है, उसके बाद भी काफ़ी बार 2 या 3 सालों तक फैमिली प्लानिंग होती है, उसके बाद हम प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करते हैं, तो इसे प्रेगनेंसी ड्यूरिंग 30s ऐसे बोला जाता है। तो जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं फॉर प्रिपरेशन ऑफ प्रेगनेंसी, तो ये पता चलता है कि हमारा AMH level लो है। AMH level लो होना इसका मतलब होता है कि हमारी ओवरीज़ में एग्स की संख्या कम होना। अगर आपका AMH level कम आता है तो डॉक्टर आपको IVF करने की सलाह देते हैं। जितने भी आपके बचे हुए एग्स हैं उनको इस्तेमाल करके टेस्ट ट्यूब बेबी करने की सलाह आपको दी जाती है। पर मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि अगर AMH लो है तो भी आप नेचुरली कंसीव कर सकते हैं। आयुर्वेद दवाइयाँ और पंचकर्म के मदद से आप अपना एग, अपना ओव्यूलेशन जो है उसे आप हेल्दी ओव्यूलेशन पा सकते हैं और अपने हेल्दी एग से आप नेचुरली भी कंसीव कर सकते हैं। इसके लिए आपको ज़रूरत होगी योग्य आयुर्वेद सलाह की, जिसमें काफ़ी सारी दवाइयाँ आपको शुरू की जा सकती है। उसमें जैसे उत्तर बस्ती पंचकर्म है, बस्ती का पंचकर्म है, नस्य पंचकर्म है, काफ़ी सारे विरेचन का पंचकर्म है, काफ़ी सारे सरल उपाय है जिससे आपके एग जो है वो अच्छे बनेंगे और हेल्दी एग से आप नेचुरली भी कंसीव कर सकते हैं। तो आपको low AMH से घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज ही आपके नज़दीकी आयुर्वेद सलाहकार जो भी रहेंगे, जो आयुर्वेद तज्ञ रहेंगे, उनसे आप सलाह लीजिए और अपने low AMH की आयुर्वेद पंचकर्म से ट्रीटमेंट कराइए। हमारे 17 सालों के अनुभव में 0.20 AMH इतना कम AMH के पेशेंट्स को भी नेचुरली कंसीव हुआ है और ऐसी काफ़ी सारे केसेस हमने आज तक देखी है जो low AMH होने के बावजूद भी अच्छे आयुर्वेद मेडिसिन और पंचकर्म से नेचुरली कंसीव कर चुकी है। अगर आपको ये हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।